DSSSB MTS 2024। जी हाँ, मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ की यहाँ पर अगर मैं बात करना चाहूँगा, देखो अभी हर एग्जाम में आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ है वो कहीं ना कहीं आपका रहता है, क्योंकि कई सारे ऐसे कैंडिडेट हो जो होते हैं जो कहीं ना कहीं मार्क्स कम लाते हैं और उसके बाद भी लोगों का सिलेक्शन होता है। इसके लिए इन्होंने एक मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ रखी। सारी चीज़ें बताऊंगा इसके बारे में, DSSSB की प्लेलिस्ट को फॉलो कर लेना, MTS नाम से होगी, ठीक है। तो देखो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे 200 मार्क्स का पूरा पेपर आ रहा है, ठीक है। 200 क्वेश्चन आपके आएंगे, 0.25 का जो निगेटिव मार्किंग यहाँ पे रखा गया है, यहाँ पे सभी जान लो। अब यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे दो कट ऑफ आपकी रहती हैं, एक आपकी होती है मिनिमम कट ऑफ आपकी होती है, मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ होती है, और एक आपकी होती है सिलेक्शन वाली कट ऑफ आपकी होती है, ठीक है। अब होता क्या है कि मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ आपकी क्या होती है कि अलग अलग कैटेगरी वाइज सेट होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि किस किस तरीके से कट ऑफ। देखो यूआर और ईडब्ल्यूएस की अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो 40% जो कट ऑफ है वो यहाँ पे आपका मिनिमम क्वालिफाइंग है। ओबीसी का 35% है और ये ओबीसी उनके लिए रहेगा जो दिल्ली के हैं, अदर स्टेट के लिए जनरल में ही रहेगा। एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए आपका 30% है और एक्स सर्विसमैन के लिए भी 30% है। मतलब क्या हुआ कि यूआर और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट को 200 मार्क्स का पूरा पेपर आएगा तो 80 नंबर लाने ही लाने हैं यहाँ पे। ओबीसी वालों को 70 नंबर लाने हैं और इनको 60 नंबर। ये मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ आपकी रहेगी। कई ऐसे एग्जाम हुए जिनमें candidate minimum qualifying cut off नहीं क्रॉस कर पाए, फॉर्म इतने कम गए, जिसकी वजह से आप देखोगे कि वैकेंसी खाली भी गई है, ठीक है। हालांकि वैसा हर एग्जाम में नहीं होता, वो कभी एक आधा एग्जाम ही कहीं ना कहीं आपका रहता है। और उसके बाद एक जो सिलेक्शन कट ऑफ होती है कि जिसके बाद ये जो क्रॉस कर लेगा उसके बाद आता है कि भैया 200 में हो सकता है जनरल की 140 चली जाए, ओबीसी की 130 चली जाए, तो वो एक डिपेंड करता है कि किस तरीके से जो सिलेक्शन कट ऑफ है वो आपकी रहने वाली है DSSSB MTS 2024 में, ठीक है। तो ये बाद में मैटर करता है, पहले आपको ये कट ऑफ ध्यान में रखनी चाहिए कि ये कट ऑफ आप क्लियर कर पा रहे हो या क्लियर नहीं कर पा रहे हो, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखो। बाकी इसके अलावा जो भी आपको अपडेट्स रहेंगी हमारे इस चैनल पे टाइमली मिलते रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे जरूर करें, सारी अपडेट्स मिलेंगी। Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लें, आपको नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ पर आपको सारी अपडेट्स मिलेंगी। साथ ही इंस्टाग्राम पे भी आप जाके अपनी क्वेरी जो भी डाउट्स है आप अपने पूछ सकते हो और उस डाउट्स को मैं बाकी कैंडिडेट्स के साथ भी शेयर करूँगा।